राधे राधे भक्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस channel the power of Om पर। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखने की इच्छा रखते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेवे। जय श्री राम। नमक के पांच टोटके घर से सारी बुरी बलाओं को करेंगे दूर। घर में नकारात्मक एनर्जी जब आनी शुरू होती है तो देखते ही देखते सारे काम बिगड़ने लगते हैं। कई बार ये बुरी नजर की वजह से होता है तो कभी ये वास्तु दोष के कारण भी हो सकता है। अगर आपके घर में बिना बात का तनाव बना रहता है, आर्थिक तंगी आ रही है या शादी के योग्य नहीं बन रहे, किसी भी तरह की समस्या को आप आसानी से नमक के टोटकों के दूर कर सकते हैं। ये नमक के रामबाण उपाय हैं जो आपके घर की किसी भी तरह की समस्या का निवारण करने में आपकी मदद करते हैं। नमक के पानी से पोछा लगाएं। नमक के पानी से पोछा लगाने से घर की नेगेटिविटी खत्म होती है। खासकर पोछे के पानी में एक चुटकी काला नमक डालकर अगर आप पोछा लगाते हैं तो इससे और भी अच्छे परिणाम मिलते हैं। नमक के पानी से अगर आप हर रोज पोछा नहीं भी लगा सकते तो मंगलवार के दिन ये टोटका जरूर करें। चालीस दिनों के अंदर ही आपको घर की खुशियों में असर दिखने लगेगा। बिगड़ी तबीयत सुधारने वाला टोटका। अगर आपके घर में कोई ऐसा है जिसे अचानक से बीमारी ने घेर लिया है और लंबे समय से उसकी बीमारी दूर नहीं हो रही, तो आप कांच की बरनी में नमक डालकर उसके सिरहाने रखें और एक महीने बाद ये नमक बदल दें। पहले वाले नमक को पानी में प्रवाहित कर दें। इससे बीमार व्यक्ति ठीक होने लगेगा और अगर कुछ ऊपरी चक्कर भी है तो वो भी दूर होगा। घर में वास्तु दोष है। घर में वास्तु दोष हो तो घर की सुख शांति सब छिन जाती है। कई कारणों से यह समझ पाना कि क्या वास्तु दोष है शायद मुश्किल हो, लेकिन आपको अगर ऐसा लग रहा है कि आपके घर की सुख शांति खत्म हो रही है, घर में तनाव बना रहता है, तो आप एक कटोरी में नमक लेकर घर के एक कोने में रख दें। इसे हर महीने बदलें और पहले नमक को पानी में बहा दें। इससे घर में खुशियां आने लगती हैं। मानसिक तनाव की समस्या। कुछ लोगों के पास सब कुछ होने के बावजूद वो मानसिक तनाव में फंस जाते हैं। उन्हें हमेशा आलस और बेचैनी महसूस होती है। अगर आपके साथ ऐसा कुछ हो रहा है को आप नहाने के पानी में नमक डालकर नहाएं, इससे आपकी ये परेशानी जल्द दूर होगी। घर में सकारात्मकता फैलाने वाला टोटका। नमकदानी में नमक रखने वाले अधिकतर लोग ये नहीं जानते कि नमक को कभी की स्टील या लोहे के बर्तन में नहीं करना चाहिए। कांच की बरनी में नमक एक अंदर आप अगर एक लौंग डालकर रखते हैं तो इससे आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा का भी संचार होता है। नमक के नौ प्रयोग दिलाएंगे संकट से मुक्ति। नमक का जीवन में बहुत उपयोग है। दाल या सब्जी में नमक ज्यादा हो जाए तो नुकसान और कम हो तो भी नुकसान। नमक हमारी आयु बढ़ाता भी है और नमक ही आयु घटाता भी है। नमक का उपयोग करना बहुत कम लोग जानते हैं, लेकिन हम आपको यहाँ खाद्य पदार्थों में उपयोग हेतु नमक के प्रयोग नहीं बताने जा रहे हैं। वैसे तो नमक के ढेरों उपाय हैं, लेकिन हम तो नमक के ऐसे चमत्कारिक उपाय बताएंगे जिन्हें जानकर शायद आप हैरान रह जाएंगे। नमक कई प्रकार के होते हैं। सेंधा नमक, पहाड़ी नमक, समुद्री नमक, काला नमक, सामान्य नमक आदि।
jyotish shastra के अनुसार नमक को चंद्र और शुक्र का प्रतिनिधि माना जाता है। नमक को कुछ लोग राहु का प्रतीक भी मानते हैं। अगले पन्ने पर जानिए नमक संबंधी सावधानी और सलाह। सावधानी और सलाह। jyotish shastra के अनुसार नमक को चंद्र और शुक्र का प्रतिनिधि माना जाता है। नमक को यदि आप किसी स्टील या लोहे के बर्तन में रखते हैं तो यह चंद्र और शनि का मिलन होगा, जो कि बहुत ही घातक सिद्ध होता है। यह रोग और शोक का कारण बन जाता है। नमक को किसी प्लास्टिक के पात्र में भी नहीं रखना चाहिए। नमक को सिर्फ कांच के पात्र में रखने से ही यह बुरा असर नहीं देता है। नमक का गिरना अच्छा नहीं माना जाता। बुल्गारिया, यूक्रेन और रोमानिया जैसे देशों में इसे दुर्भाग्य और विवाद का सूचक समझा जाता है। भारत में इसका गिरना अशुभ माना गया है। नमक को गिराने से चंद्रमा और शुक्र दोनों कमजोर हो जाते हैं। एस्टरिस्क भोजन पकाते समय भोजन को छके नहीं, उससे भोजन की पवित्रता नष्ट होती है और दरिद्रता आती है। नमक कम हो जाएगा तो बाद में डाल दिया जाएगा। भगवान को भोजन नैवेद्य लगाने के बाद ही भोजन को छके। एस्टरिस्क नमक को सीधे सीधे किसी व्यक्ति के हाथ में मत दीजिए। नमक का पैकेट भी देने से बचना चाहिए। ऐसा मानते हैं कि इससे व्यक्ति के संबंध खराब होते हैं। ध्यान रखें, भोजन पकाते समय भोजन को छके नहीं, उससे भोजन की पवित्रता नष्ट होती है और दरिद्रता आती है। नमक कम हो जाएगा तो बाद में डाल दिया जाएगा। भगवान को भोजन नैवेद्य लगाने के बाद ही भोजन को छके। अब जानिए नमक के दस चमत्कारिक प्रयोग। पहला प्रयोग, यदि रहना है सुखी तो यदि आपको कोई व्यक्ति पसंद नहीं है तो उसका नमक न खाएं, उसका मीठा खा सकते हैं। किसी पापी पुरुष के यहां का नमक तो कदापि न खाएं, अन्यथा आपका जीवन भी उसी के सामने होने लगेगा। हर कहीं का नमक या नमकीन न खाएं, इस बात का हमेशा ध्यान रखें। मजबूरी में या दबाव में किसी का नमक मत खाइए, इससे आपका बड़ा नुकसान हो सकते हैं। नमक उसी का खाइए जिसके संस्कार अच्छे हों और जो धर्म सम्मत आचरण करता हो। दूसरा प्रयोग, दरिद्रता दूर करने हेतु सप्ताह में एक बार गुरुवार को छोड़कर पोंछा लगाते समय पानी में थोड़ा साबुत खड़ा नमक, समुद्री नमक मिला लेना चाहिए। इस उपाय से भी घर की नकारात्मक ऊर्जा नष्ट हो जाती है, वातावरण की पवित्रता बढ़ती है। इससे लक्ष्मी प्राप्ति का मार्ग खुलेगा और घर में बरकत भी बनी रहेगी। तीसरा प्रयोग, धन का प्रवाह बनाए रखने हेतु। घर में धन का प्रवाह बनाए रखने के लिए कांच का एक गिलास लेकर उसमें पानी और नमक मिलाकर घर के नैऋत्य कोने में रख दें और उसके पीछे लाल रंग का एक बल्ब लगा दें। जब भी पानी सूखे तो उस गिलास को साफ करके दोबारा नमक मिलाकर पानी भर दें। चौथा प्रयोग, बाथरूम और टॉयलेट दोष से मुक्ति। नमक हर तरह की गंदगी को हटाने वाला रसायन है। एक कांच की कटोरी में खड़ा नमक, समुद्री नमक भरें और इस कटोरी को बाथरूम में रखें। इस उपाय से भी नकारात्मक ऊर्जा दूर हो सकती है। हर माह कटोरी का नमक बदल लें। पुराने नमक को फेंक देना चाहिए। टॉयलेट में कांच के बाउल में क्रिस्टल साल्ट, दरदरा नमक भरकर रखें। पंद्रह दिन बाद बदल दें। पहला टॉयलेट के सिंक में डाल दें।
अगर किसी कारण टॉयलेट उत्तर पूर्व में हो तो इसके दरवाजे पर रोरिंग लाइन का फोटो पेस्ट कर दें। पांचवां प्रयोग, नजर उतारने के लिए। यदि आपको या किसी बच्चे को किसी की नजर लग गई है तो सात बार एक चुटकी नमक उस पर से उतार कर उसे बहते पानी में बहा दें। नल खोलें और उसे नल के बहते पानी में डाल दें। इससे नजर दोष दूर हो जाएगा। व्यक्तिगत बाधा के लिए एक मुट्ठी पिसा हुआ नमक लेकर शाम को अपने सिर के ऊपर से तीन बार उतार लें और उसे दरवाजे के बाहर फेंकें। ऐसा तीन दिन लगातार करें। यदि आराम न मिले तो नमक को सिर के ऊपर वार कर शौचालय में डालकर फ्लश चला दें। निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। छठा प्रयोग, वास्तुदोष मिटाएं नमक से। मिला जुला वास्तुदोष हो तो जिसे आप बदल नहीं सकते। मन में खिन्नता, भय, चिंता होने से दोनों हाथों में साबुत नमक भरकर कुछ देर रखे रहें, फिर वॉश बेसिन में डालकर पानी से बहा दें। नमक इधर उधर न फेंके। सातवां प्रयोग, धन प्राप्ति और बरकत हेतु। नमक को कांच के पात्र में रखें और उसमें चार पांच लौंग डाल दें। इससे धन की आवक शुरू होने लगेगी और घर में बरकत भी बनी रहती है। इससे एक ओर जहां नमक में सुगंध बनी रहेगी, वहीं इस उपाय से कभी धन की कमी नहीं होगी। आठवां प्रयोग, रोग से मुक्ति हेतु। सोते समय अपना सिरहाना पूर्व की ओर रखें। अपने सोने के कमरे में एक कटोरी में सेंधा नमक के कुछ टुकड़े रखें। इससे आपकी सेहत ठीक रहेगी। रोग से बचने के लिए साधारण नमक का कम ही उपयोग करना चाहिए। उसकी जगह सेंधा नमक या काले नमक का उपयोग भोजन के दौरान करना चाहिए। अगर कोई व्यक्ति लंबी बीमारी से ग्रसित है तो उसके सिरहाने कांच के एक बर्तन में नमक रखें। एक सप्ताह बाद उस नमक को बदलकर दोबारा नमक रख दें। धीरे धीरे उस व्यक्ति की सेहत में सुधार होने लगेगा। नौवां प्रयोग, शनि के दुष्प्रभाव से बचें। यदि भोजन करते समय आपको दाल या सब्जी आदि में नमक कम लगे तो ऊपर से नमक न डालें। ऐसे में काला नमक तथा मिर्च कम होने पर काली मिर्च का प्रयोग करें। यदि आप ऐसे नहीं करेंगे तो इससे शनि का दुष्प्रभाव शुरू हो जाएगा। दसवां प्रयोग, कुंडली में चंद्र और मंगल कमजोर है तो अगर कुंडली में चंद्र कमजोर है तो समुद्री या सामान्य नमक का भोजन में इस्तेमाल न करें, बल्कि सेंधा नमक का इस्तेमाल करें। इससे आप रक्तचाप की समस्या से बचे रहेंगे। लेकिन अगर कुंडली में मंगल कमजोर है तो भोजन में समुद्री नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं। गृह क्लेश से बचने हेतु यदि पति और पत्नी में किसी भी बात को लेकर अनबन है या गृह क्लेश है या किसी भी प्रकार की मानसिक अशांति है तो सेंधा या खड़े नमक का एक टुकड़ा शयन कक्ष के एक कोने में रखें। इससे नकारात्मक ऊर्जा दूर होगी। इस टुकड़े को महीने भर के बाद बदल दें और दूसरा नया टुकड़ा रख दें। नोट, यहां दी गई जानकारी सामान्य मान्यताओं और जानकारियों पर आधारित है। The power of Om channel इसकी पुष्टि नहीं करता है।